हेलो फ्रेंड्स, मैं ज़िया आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Open4Profit में। और आज के इस इवनिंग सेशन के अंदर हम लोग चर्चा करेंगे, मार्केट के ऊपर बात करेंगे कि nifty और banknifty का क्या हाल है, मतलब आज का दिन कैसा रहा, क्या हमारे टारगेट्स पूरे हुए कि नहीं हुए, या हमारे डबल टारगेट्स पूरे हुए, और कल के दिन क्या रहेगा nifty और banknifty का हाल, उसके साथ जो स्टॉक्स हमने दिए थे उनका भी हाल जान लेंगे कि क्या हुआ, और मार्केट में अचानक ही गिरावट कैसी आ गई और गिरावट आके वापस एक उछाल आ गया। ठीक है, तो बहुत सारी बातें करने के लिए आज, और कोशिश करूंगा आज की वीडियो भी आप लोगों को पसंद आए, एनालिसिस पसंद आए, और इसको देखकर समझकर आप कल एक्सपायरी डे के अंदर भी आप अच्छा खासा कमाल कर सकें। ओके, तो सबसे पहले ये देखते हैं कि कल हमने क्या एनालिसिस की थी आज के दिन के लिए, क्योंकि मेरे हिसाब से जो banknifty है और nifty दोनों में थोड़ा बहुत सा एक करेक्शन आने की उम्मीद है। इससे अगर ऊपर चलता है तो 24,410 पे हिट करेगा, और 24,410 अगर उसको रेजिस्टेंस नहीं देता है, ऊपर की तरफ चला जाता है, तो 24,608 हमारा ये वीक के अंदर आराम से ये banknifty टच करेगा। ज़्यादा चांसेस थोड़े नीचे के लगते हैं, but you have to take short position only after if price breaks below 24,245। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक सपोर्ट मिला है, अगर ये सपोर्ट तोड़ देगा तो प्राइस नीचे आने के चांसेस हैं। दूसरा टारगेट मैं आपको दूंगा 24,014। इसके अंदर ही मुझे थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर दिख रहा है और मुझे इंडिकेटर भी वही कह रहा है। तो कल ऐसा हो सकता है कि जो सेलिंग प्रेशर है वो नीचे की तरफ यहाँ पे बना रहे, तो आपका जो पहला टारगेट जो होगा वो होगा 11,857 फॉर शॉर्ट nifty के लिए, और नेक्स्ट टारगेट होगा 11,831 या 11,823। प्राइस नीचे जाता है तो आपका जो टारगेट होगा वो 11,788 के आसपास होगा। तो आज मार्केट के अंदर एग्जैक्टली क्या हुआ, मार्केट में डाउ फ्यूचर जो था वो पॉजिटिव में था, एसजीएक्स था वो थोड़ा प्लस में था। तो मार्केट के अंदर स्टार्टिंग में थोड़ा सा एक हल्ला मचा दिया गया न्यूज़ चैनल्स के अंदर कि सारी चीज़ें पॉजिटिव है, मार्केट ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा। प्री मार्केट ओपन जो हुआ वो प्लस में हुआ, यानी कि 12,000 के आसपास, 12,000 से ऊपर nifty खुला और banknifty था वो भी अच्छा खासा 200-300 पॉइंट ऊपर की तरफ खुला। अब लोगों के अंदर ये हो गया कि भाई यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, और इनफैक्ट न्यूज़ चैनल्स के अंदर भी क्लियर कट कहा जा रहा था भाई banknifty को लेके कि यहाँ से लॉन्ग करो लॉन्ग करो, अब यहाँ से रुकने वाला नहीं है, सीधा 25,000 तक जाएगा। तो भैया आंख बंद करके कभी कोई चीज़ नहीं कहते हैं, हर जगह एक रेजिस्टेंस रहता है, चैनल्स रहता है, उसको जब तक पार नहीं करेगा तब तक प्राइस ऊपर नहीं जा सकता है। तो हमारी जो कल की कॉल थी उसमें दो सिनेरियोज हमने बनाए थे, एक ऊपर के बनाए थे, एक नीचे के बनाए थे। ऊपर का हमने ये बस सिनेरियो बनाया था nifty के अंदर कि अगर गैप अप से ऊपर खुलता है और 11,981 को ब्रेक करता है तो आपका जो टारगेट होगा वो 12,000 के आसपास टारगेट होगा। वहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक करना है और एग्जिट करना है, क्योंकि ये जो है ये एक मंथली रेजिस्टेंस है और मंथली रेजिस्टेंस इतनी आसानी से नहीं टूटते हैं, ये हमेशा से याद रखना चाहिए। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस कंसोलिडेट हुआ, और प्राइस नीचे की तरफ आया। एंड इनफैक्ट कह सकते हैं कि ये सपोर्ट की हम बात कर रहे थे कि जैसे ये सपोर्ट उठा सारे ये जो टारगेट्स है ये पूरे हो गए। दूसरी चीज़ nifty के अंदर गौर करने वाली चीज़ ये थी कि आज जब मार्केट 11,981 से ऊपर जब ओपन हुआ उसके बाद से उसको 12,000 के आसपास अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिला, नीचे आया उसी लेवल पे उसको सपोर्ट मिला और वापस से 12,000 के आसपास उसको एक रेजिस्टेंस मिला और नीचे की तरफ आया। तो यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो यहाँ पे हमारा एक ये बन गया डबल टॉप बन गया। और डबल टॉप क्या होता है, हमेशा एक रिवर्सल होता है। जब भी डबल टॉप कंप्लीट होता है तो ये जो हाइट होती है यहाँ से यहाँ तक उतनी प्राइस नीचे आती है। एंड इनफैक्ट जब ये डबल टॉप यहाँ पे कंप्लीट हुआ तो प्राइस नीचे आना था, तो ये जो सपोर्ट को तोड़ा तो उसको दूसरा सपोर्ट जो था वो था 11,894 के आसपास था और वहाँ पे भी नहीं रुका। और हमने पहले क्या बात किया था कि ये जो सपोर्ट को अगर तोड़ता है then we should open a short position with the stop loss यहाँ पे रखना है। और हमारे जो जितने टारगेट्स है चारों के चार जो कंप्लीट हो गए वो एक एक करके फटाफट हमारे सारे यहाँ पे टारगेट्स कंप्लीट हो गए। अब यहाँ पे आप एक चीज़ और नोटिस करोगे कि हमें बाउंस कहाँ से मिला, हमें बाउंस मिला मंथली सपोर्ट से मिला, ठीक है। जिस तरह से मंथली रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट है उसी हिसाब से मंथली सपोर्ट भी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से अच्छा खासा हमें एक बाउंस मिला और प्राइस वापस से रिट्रेस करके ऊपर की तरफ गया। अब कल के दिन क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ nifty के अंदर। और मैं पिछले फोर आवर्स और वन मंथ का चार्ट नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि वो आप पिछला वीडियो देख लेना तो आपको एक ओवरव्यू आ जाएगा। हम कल की बात करते हैं, कल एक्सपायरी का दिन है तो थोड़ा सा यहाँ पे सावधानी बरतने वाली चीज़ है और बड़े लंबे प्रॉफिट के लिए मत करना, एक छोटा छोटा प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करना, ओके। तो यहाँ पे जो कल का जो हो सकता है कि चीज़ें काफ़ी बुलिश पॉजिटिव ऊपर की तरफ गए हैं और यहाँ पे एक V Pattern कंप्लीट होने वाला है और अगर ये V Pattern कंप्लीट हो जाता है तो अच्छा खासा यहाँ से मुनाफा हमको मिल सकता है। राइट now market की जो क्लोजिंग हुई है वो रेड कैंडल से हुई है, थोड़ा सा प्राइस रिट्रेस हो रहा है। तो कल हमें क्या करना है, हमें थोड़ा सा इंतज़ार करना है कि मार्केट की मूवमेंट क्या है। उससे पहले हमेशा से डाउ फ्यूचर्स का हमें चेक करना है कि उनका क्या स्टेटस चल रहा है, प्लस में है कि माइनस में है, और एस जी एक्स क्या है, प्लस में है कि माइनस में, वो सारी चीज़ें चेक करनी है। अगर वो थोड़ा सा बहुत माइनस की तरफ लगता है तो इसका मतलब रहेगा कि ये थोड़ा सा नीचे की तरफ रिट्रेस होगा और उसको और प्राइस को इस लेवल के आसपास कुछ सपोर्ट मिल सकता है। अगर इस लेवल पे सपोर्ट नहीं मिलता है तो इस लेवल पे सपोर्ट मिलेगा। तो जिस लेवल पे उसको सपोर्ट मिलता है वहाँ से बाउंस बैक होता है, then you should open a long entry. और हमारे जो टारगेट हो सकते हैं वो 11,987 के आसपास जा सकता है और लगभग वापस से 12,000 का जो लेवल है उसको टेस्ट कर सकता है। तो मेरे लिए यहाँ पे nifty बुलिश है, कल के दिन ये ऊपर की तरफ रहेगा क्योंकि यहाँ पे मुझे एक V Pattern दिख रहा है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे ये कहूँगा कि जब भी आपके टारगेट्स अचीव हो जाते हैं, चाहे फर्स्ट हाफ में होता है या सेकंड हाफ में होता है, then you should exit the trade. तो banknifty में एक्जैक्टली क्या करना है, banknifty की जो क्लोजिंग हुई है वो चौबीस हज़ार छः सौ पैंतीस के आसपास हुई है। हाई जो उसने किया था, banknifty ने जो हाई किया था वो लमसम गया था आपका चौबीस हज़ार आठ सौ तेईस के आसपास हाई गया था और लो गया था twenty four thousand ninety nine के आसपास वो लो गया था। ओके, मतलब banknifty की जितनी चढ़ाई हुई उतनी गिरावट भी हुई इसके अंदर। ओके, और कल जो जो लेवल्स हमने बताए थे अकॉर्डिंगली उस हिसाब से उसको यहाँ पर रेजिस्टेंस मिला, उसके ऊपर नहीं जा पाया क्योंकि ये वीकली रेजिस्टेंस था। उसके बाद से उसके नीचे जो वीकली सपोर्ट था उसको यहाँ से ब्रेक किया तो यहाँ से अच्छा खासा नीचे गया और हमारे कह सकते हैं कि banknifty के सेकंड टारगेट हमारा कंप्लीट हुआ, उसके नीचे वाला हमारा कंप्लीट नहीं हुआ, फिर भी अच्छा खासा यहाँ पे मुनाफा मिला शॉर्ट के अंदर। ओके, और यहाँ पे भी एक V Pattern बनने की तैयारी है और थोड़ा सा यहाँ पे रेड कैंडल्स इसलिए है क्योंकि अगर यहाँ पे मैं आपको एक लाइन ड्रॉ करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है ये पहले का एक सपोर्ट है, तो वो सपोर्ट यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जैसा एक्ट करेगा थोड़ा सा। ओके, तो ये प्राइस नीचे आएगी और हो सकता है banknifty को twenty four thousand six zero eight के आसपास एक यहाँ पे सपोर्ट मिले और यहाँ से ये वापस बाउंस बैक करके ऊपर twenty four thousand eight twenty two के आसपास ये हिट करेगा और हो सकता है twenty four thousand nine fifteen के आसपास वो अपने टारगेट पे जा सकता है। ठीक है, as per the scenario on the chart bank Nifty को लेके यहाँ पे मैं बुलिश हूँ, कल के दिन ये टारगेट अपने ऊपर के अचीव करेगा। ओके, और हो सकता है कि टारगेट को अचीव करके वापस से रिट्रेस करे, पर हमारा काम है जब टारगेट अचीव हो जाए तो ट्रेड क्लोज कर दो। ओके, तो यहाँ पे मैंने आप लोगों को पूरा ओवरव्यू दे दिया है nifty का, banknifty का दे दिया है। और अब, अब हम बात करते हैं V Pattern एग्जैक्टली क्या होता है। तो V Pattern क्या होता है कि जब भी एक अप ट्रेंड में प्राइस तेज़ी से एक नीचे की तरफ आता है और वापस से एक रिवर्सल होता है उसके अंदर और प्राइस वापस से ऊपर की तरफ जाता है, तो एक V Pattern बनने की तैयारी होती है। तो सपोज कीजिए प्राइस यहाँ से नीचे आया था और उसके बाद से प्राइस वापस से ऊपर की तरफ गया, और अगर वापस से प्राइस कल इस लेवल को टच कर देता है 11,981 के आसपास, तो ये हो जाता है आपका एक V Pattern तैयार हो जाता है। और यहाँ पे क्या होता है कि जो टारगेट होता है वो इस V Pattern का ये जो हाइट होता है, और यहाँ पे अगर मैं लाइन ड्रॉ ड्रॉ करता हूँ तो 12,192 के आसपास यहाँ पे टारगेट हो सकता है हमारे V Pattern का। एक रफली हम आइडिया लेते हैं कि कितना ऊपर जा सकता है। ओके, तो इनफैक्ट ये तो काफ़ी अच्छा खासा ऊपर की तरफ जा रहा है, पच्चीस हज़ार दो सौ पचपन के आसपास जा रहा है, बट पच्चीस हज़ार चौंसठ या आप पच्चीस हज़ार से थोड़ा सा सौ पॉइंट नीचे की तरफ रख सकते हैं। ओके, क्योंकि बहुत सारे लोग उसी लेवल का वेट करते हैं और हम उस लेवल का वेट करते हैं एग्जैक्टली राउंड फिगर पे, <laughs> तो उससे पहले लोग माल खाली कर देते हैं। ओके, तो दोस्तों ये था एक overview of Nifty and bank Nifty, और मैंने आपको बता दिया प्राइस कहाँ कहाँ ऊपर तक जा सकता है। बशर्ते आप जो सारे लेवल्स हो उनको ज़रूर फॉलो करना, अकॉर्डिंगली आप उसके अंदर एंट्री लेना। और एक्सपायरी का दिन है तो थोड़ा सा संभल के ट्रेड करना, अगर कुछ समझ नहीं आ रहा है मार्केट के अंदर ज़्यादा गिरावट दिख रही है तो थोड़ा सा संभल के मार्केट से दूर रहना। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद आएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना ताकि उनको भी मार्केट के बारे में थोड़ी सी आइडिया मिल सके और वो भी कल के दिन अच्छा खासा ट्रेड कर सकें।
इसके बाद और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आएंगे, एनालिसिस आएंगे और कुछ नए स्टॉक्स होंगे तो ज़रूर आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा। Till then take care and have a great day.